राधे राधे एवरीवन, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि रक्षाबंधन के दिन मेरे लड्डू गोपाल जी की दिनचर्या कैसी रहेगी, यानी लड्डू गोपाल जी को मैं राखी कैसे बांधती हूँ। और अब की बार तो Bhadra kal है तो बहुत ज़्यादा संशय है कि हमें लड्डू गोपाल जी को राखी किस टाइम बांधनी चाहिए और कैसे बांधनी चाहिए। तो Bhadra kal में हम लड्डू गोपाल जी को राखी कब और कैसे बांधेंगे, इसकी भी संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। अब देखिए, रक्षाबंधन के दिन सबसे पहले तो आप सभी को रक्षाबंधन की बहुत बहुत बधाई। रक्षाबंधन के दिन सुबह सुबह हम अपने लड्डू गोपाल जी को उसी तरह जगा लेंगे जिस तरह हम रोजाना जगाते थे। जगा के फिर हम लड्डू गोपाल जी को दूध पिला देंगे, क्योंकि बाल स्वरूप हैं लड्डू गोपाल जी, तो उठते ही हम उन्हें दूध पिला देते हैं। इसके बाद लड्डू गोपाल जी को हम स्नान कराएंगे। और ये जो दिन होता है ना, पूर्णिमा का दिन होता है और सावन का आखिरी दिन है, तो इसलिए मैं लड्डू गोपाल जी को इस दिन दूध से स्नान कराती हूँ, क्योंकि देखिए सावन में दूध से स्नान कराना बहुत शुभ रहता है। इसके साथ ही पूर्णिमा के दिन भी सफ़ेद चीज़ों का इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। तो मैं लड्डू गोपाल जी को दूध से स्नान कराती हूँ और कच्चा दूध लेना होता है, उबला हुआ या गर्म किया हुआ दूध हम नहीं लेते हैं। अगर आपके पास समय है तो इस दिन आप लड्डू गोपाल जी को दूध से जरूर स्नान करा दें। दूध से स्नान कराने के बाद इस दूध को आप घर में यूज कर सकते हैं, बच्चों को प्रसाद के रूप में दे सकते हैं, आप पी सकते हैं या चाय पानी बना सकते हैं। इसके बाद हम लड्डू गोपाल जी को शुद्ध जल से स्नान करा देंगे। और अगर आपके पास ज़्यादा समय नहीं है तो आप लड्डू गोपाल जी को सिर्फ जल से भी स्नान करा सकते हैं। अब लड्डू गोपाल जी को स्नान कराने के बाद जो स्नान का जल है ये हम पौधों में डाल देंगे। इस जल को इधर उधर नहीं डालना है, सिर्फ पौधों में ही आप डालिएगा। फिर लड्डू गोपाल जी को अच्छे से पोंछ के, अच्छे से अंग पोषण करके हम लड्डू गोपाल जी का सुंदर सा श्रृंगार कर देंगे। तो देखिए आज के दिन मैं लड्डू गोपाल जी को अपने हाथों से बनाई हुई पोशाक पहनाने वाली हूँ। तो ये पोशाक मैंने अपने हाथों से बनाई थी अपने लड्डू के लिए और इसमें मुझे ना लड्डू गोपाल जी बहुत सुंदर लगते हैं, तो यही पोशाक आज मैं पहनाने वाली हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक आसन बिछा लिया है, जैसे भाई को बिठा के हम राखी बांधते हैं उसी तरह से लड्डू गोपाल जी के लिए हम आसन बिछाएंगे और लड्डू गोपाल जी का सुंदर सा श्रृंगार करके उनको बिठा के आराम से राखी बांधेंगे। और आपको आज के लड्डू गोपाल जी के दर्शन कैसे लगे, श्रृंगार कैसा लगा, कमेंट करके मुझे बताना। अब देखिए लड्डू गोपाल जी बैठ गए हैं। तो सबसे पहले हम लड्डू गोपाल जी को तिलक करेंगे। जैसे हम अपने भाई को रोली से तिलक करते हैं उसी भाव से हम लड्डू गोपाल जी को तिलक कर देंगे। तिलक के ऊपर अक्षत यानी कि चावल हम समर्पित करेंगे और थोड़े से चावल अपने हाथ में लेके लड्डू गोपाल जी के सिर के ऊपर से हम फेंक देंगे, यानी थोड़े चावल हम वार देंगे। उसके बाद फिर हम लड्डू गोपाल जी को राखी बांधेंगे। तो आप चाहें तो मार्केट से आप राखी लेके आ सकते हैं, आप चाहें आप खुद लड्डू गोपाल जी के लिए राखी बना सकते हैं, या आप जो मोली होती है ना, जो कलावा होता है, वो भी रक्षा सूत्र के रूप में लड्डू गोपाल जी को बांध सकते हैं। राइट हैंड में हमें बांधना है, जिस हाथ में लड्डू गोपाल जी लड्डू लिए हुए होते हैं ना, उसी हाथ में हमें राखी बांधनी होती है। राखी बांधने के बाद फिर हम लड्डू गोपाल जी का मुंह मीठा कराएंगे, तो मिठाई हम लड्डू गोपाल जी को खिला देंगे।
इसके बाद हमें लड्डू गोपाल जी की आरती उतारनी है। तो जैसे हम अपने भाई को राखी बांधते हैं, ठीक उसी भाव से, ठीक उसी तरह से हम लड्डू गोपाल जी को राखी बांधेंगे। अब अगर आपके यहाँ पर नारियल देते हैं भाई को तो आप नारियल दे दीजिएगा। हमारे यहाँ पर नारियल का रिवाज नहीं है तो इसलिए मैं लड्डू गोपाल जी को नारियल नहीं देती हूँ। अगर आपके यहाँ नारियल देते हैं तो आप ज़रूर दीजिएगा। फिर हाथ जोड़ के लड्डू गोपाल जी से अपनी रक्षा करने के लिए, अपने परिवार की रक्षा करने के लिए, घर में सुख समृद्धि के लिए प्रार्थना करेंगे। उसके बाद लड्डू गोपाल जी के लिए कोई भी गिफ्ट आप आज के दिन जरूर लेके आएँ। आप बांसुरी ला सकते हैं या कोई भी आप खिलौना ला सकते हैं। जो भी गिफ्ट आप लड्डू गोपाल जी के लिए लेके आए हैं वो गिफ्ट आप उनको दे दीजिए। इस तरह से सुबह सुबह बहुत प्रेम पूर्वक हम लड्डू गोपाल जी के साथ राखी का त्यौहार मनाते हैं। पहले मैं अपने लड्डू गोपाल जी को राखी बांधती हूँ, उसके बाद फिर अपने भाइयों को मैं राखी बांधती हूँ। तो इस तरह से हम लोग रक्षाबंधन मनाते हैं। और देखिए, बहुत सारे सवाल थे कि हम तो लड्डू गोपाल जी को पुत्र के रूप में मानते हैं या हम तो लड्डू गोपाल जी को पिता के रूप में मानते हैं, कोई लड्डू गोपाल जी को गुरु के रूप में मानते हैं, तो फिर वो राखी कैसे बांधे, क्योंकि राखी तो भाई को बांधी जाती है। तो देखिए, आप चाहे लड्डू गोपाल जी की सेवा किसी भी भाव से करते हो, लड्डू गोपाल जी को आप राखी जरूर बांधना, क्योंकि ये रक्षा सूत्र होता है। भाई अपनी बहन की रक्षा करता है, इसलिए उनको रक्षा सूत्र बांधा जाता है। तो प्रभु से ज़्यादा रक्षा तो हमारी कौन कर सकते हैं। लड्डू गोपाल जी भगवान हैं, वो हमारी रक्षा करते हैं, तो उनको आप राखी जरूर जरूर बांधना। और अगर आपके घर पे लड्डू गोपाल जी नहीं हैं तो भी आप पहली राखी अपने घर के मंदिर में ही समर्पित करना। जो भी भगवान हैं, जिनका भी आप पूजन करते हैं, जिनको भी आप मानते हैं, पहली जो राखी है आप उन्हीं को समर्पित करना, ताकि आपके घर में किसी भी तरह का कोई विघ्न ना रहे, वो सब विघ्न हर लेते हैं।
और बहुत से लोगों के सवाल
थे कि भद्रा काल है डेढ़ बजे तक, यानी 19 अगस्त 2024 को रक्षाबंधन है और उस दिन भद्रा काल भी है, डेढ़ बजे तक का भद्रा काल है। तो फिर हम लड्डू गोपाल जी को राखी कब बांधे, क्योंकि हम अपने भाइयों को जो राखी बांधेंगे वो डेढ़ बजे के बाद बांधेंगे। तो देखिए, लड्डू गोपाल जी को आप राखी सुबह नहा धो के स्नान करके बांध सकते हैं, क्योंकि जो भद्रा का प्रभाव है वो लड्डू गोपाल जी पे नहीं होता है, भगवान पे नहीं होता है, वो सिर्फ इंसानों पे होता है, जीवों पे होता है। तो आप लड्डू गोपाल जी को सुबह स्नान आदि करने के बाद राखी आराम से बांध सकते हैं। और अगर आप सोच रहे हैं कि भाई नहीं, आपका मन पकड़ा जा रहा है, कोई संशय है, तो फिर आप डेढ़ बजे के बाद बांध दीजिएगा, लेकिन पहले लड्डू गोपाल जी को राखी बांधनी है, उसके बाद ही अपने भाइयों को राखी बांधनी है। तो I think आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।